Hi friends, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं साबुत प्याज की सब्ज़ी। तो सबसे पहले हमें बेबी ओनियन को बीच में से कुछ इस प्रकार से कट कर लेना है। उसके बाद गरम तेल में राई, जीरा, कड़ी पत्ता और कटे हुए प्याज डाल के इसे लगभग एक से दो मिनट तक भून लेंगे। उसके बाद हमें इसमें अदरक और लहसुन कटे हुए डालने हैं और साथ ही साथ सूखी लाल मिर्च और टमाटर प्यूरी ऐड करके इसे अच्छी तरह से मिला देना है। एक बार जब ये अच्छी तरह से मिल जाए, उसके बाद हम इसमें धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक डाल के इसे मिला देंगे। थोड़ा सा आमचूर पाउडर डाल के मिलाने के बाद हम इसमें पानी डाल देंगे। आप चाहें तो आमचूर पाउडर की जगह दही भी डाल सकते हैं। उसके बाद हम इसमें बेबी ओनियन को डाल देंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे अच्छी तरह से पकने के लिए लगभग पाँच मिनट के लिए कवर करके छोड़ देंगे। पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं इसमें एक अच्छा उबाल आया है। उसके बाद हम इसमें क्रश किए हुए कसूरी मेथी, जिंजर और एक चम्मच गरम मसाला डाल के इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। तो लीजिए बन के तैयार है हमारा साबुत प्याज वाला सब्जी या फिर बेबी ओनियन वाला सब्जी। कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thanks for watching.